Hello children, how are you? You must be studying, आप पढ़ाई कर रहे होंगे and you must be very very happy और बहुत खुश होंगे। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आई हूँ। आप जानते हो इसमें मैं आपको क्या सिखाने जा रही हूँ? इसमें मैं आपको सिखाने जा रही हूँ यू और योर का यूज़। देखो, आप अपने बारे में बात करते हो तो आप कहते हो ना, I am a boy, I am a girl, I am beautiful. लेकिन जब हम दूसरों के बारे में बात करते हैं तो तब हमें क्या बोलना होता है? यू. जैसे आप मेरे बारे में बात करते हो तो आप मुझे क्या कहोगे? आई थोड़ी ना कहोगे, आप बोलोगे यू। क्या बोलोगे आप? You are a teacher, आप एक टीचर हो। और मैं जो वीडियो आपको बना आ, के पढ़ा रही हूँ तो वो मेरी वीडियो है ना, तो आप क्या बोलेंगे? This is your video. तो चलिए अब हम यहाँ पर भी ये सब चीज़ें सीखेंगे। तो सबसे पहले यू का मैं आपको बता दूँ, यू क्या होता है? तुम। और योर क्या होता है? तुम्हारा। कोई भी चीज़ जो तुम्हारी है वो योर होती है, तुम्हारी, तुम्हारे, इस करके जिस पे भी हम अपना कोई बता रहे हैं, हक दिखा रहे हैं, अधिकार बता रहे हैं, तो वहाँ योर लगाते हैं। तो अब सेंटेंस हमें बनाना कैसे होता है ये मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ। अब ये टीचर है और ये स्टूडेंट है, तो ये टीचर क्या कह रहे हैं इससे? यू आर अ स्टूडेंट, कि तुम स्टूडेंट हो। और इसको ये बुक दे रहे हैं तो ये स्टूडेंट की बुक है, तो इसे कह रहे हैं दिस इज़ योर बुक, ये तुम्हारी बुक है। अब देखिए ये यहाँ पर मैन है और ये मैन इस इसको बता रहे हैं कि तुम प्लेयर हो, क्योंकि ये खेल रहे हैं। यू आर अ प्लेयर. जो खेल रहा होता है ना वो प्लेयर होता है, चाहे वो क्रिकेट खेले या हॉकी या बैट बॉल या फुटबॉल। और ये इसको बॉल दे के कह रहे हैं ये तुम्हारी बॉल है, दिस इज योर बॉल. अब यहाँ पर देखिए ये पापा हैं और ये राज है, तो पा, इसके पापा इसे लड़के से क्या कह रहे हैं? यू आर राज, कि तुम राज हो। और ये अपने बारे में बता रहे हैं कि मैं तुम्हारे पापा हूँ, I am your father.
अब ये यहाँ पर कह रही हैं, मम्मी है ये, You are my son. Son किसे कहते हैं? बेटा। जैसे आप बॉय हैं तो आप अपने मम्मी पापा के क्या हैं? सन हैं। अगर आप गर्ल हैं तो आप डॉटर हैं। तो ये बॉय है तो ये सन है। सन का मतलब होता है बेटा। You are my son, ये कह रही हो तुम मेरे बेटे हो। This is your lunch, और ये तुम्हारा लंच है। नाउ अब ये कह रहे हैं इस बॉय से, इस बॉय का नेम पता क्या है? राम। You are Ram. ये मैन है और ये मैन इस बॉय से कह रहे हैं कि तुम राम हो, you are Ram. और ये से ये टॉय दे रहे हैं तो क्या कह रहे हैं, ये तुम्हारा टॉय है, this is your toy. अच्छा लगा है ना? अब आपको पता है क्या करना है? आपको ये करना है, आपके घर में जितने भी लोग हैं सबको आपको जाके बताना है। जो आपके ब्रदर सिस्टर हैं उनका नेम लेके आप बताइए। You are, जो भी नाम है, you are Shamita, you are Amit, you are Chhotu. आपकी जो मम्मी हैं तो उनको बताइए you are my mummy. आपकी, आपके पास कोई गर्ल खड़ी है, you are a girl. कोई मैन है तो you are a man. और फिर उनकी किसी भी चीज़ के बारे में बताइए कि ये आपका मोबाइल है, this is your mobile. सबसे पहले आप मम्मी से शुरू करिए। You love your mummy ना, मम्मी से शुरू करिए। मम्मी के पास जितनी भी चीज़ें हैं सबकी सब चीज़ों को बताइए आप कि this is your sari, this is your sweater, this is your mobile. जितनी भी चीज़ें हैं मम्मा के पास सबके बारे में बोल के बता दो, फिर पापा के बारे में बता दो, तो आपकी ना प्रैक्टिस हो जाएगी बहुत सारी। अब चलो मैं भी तो, आपने प्रैक्टिस तो कर ली है ना, अब मैं ज़रा आपसे करवा के तो देखूं कि आपको आया कितना है समझ में। चलिए शुरू करते हैं प्रैक्टिस। अब यहाँ पर ये बॉय है, तो ये बॉय से क्या कह रहा है? ये कह रहा है, यहाँ लिखा है friend, are you are my friend, तुम मेरे फ्रेंड हो, ये कह रहा है। और ये से पेंसिल दे रहा है और कह रहा है कि this is your pencil, क्योंकि ये पेंसिल इस बॉय की है ना, this is your pencil.
अब ये अपने बारे में कह रहा है, ये मैं रोहन हूँ, क्योंकि आप यहाँ पर देख रहे हो ना एम है, यू के साथ जब भी हम यू का यूज़ करते हैं तो उसके बाद हमेशा आर का यूज़ होता है, लेकिन आई के साथ एम का यूज़ होता है, तो यहाँ पर आई आना चाहिए। I am Rohan. और ये कह रहा है ये मेरा गिटार है, this is my guitar. Okay, यहाँ हम फुल स्टॉप लगा देते हैं। अब यहाँ पर देखिए, अब ये कह रही हैं कि मैं तुम्हारी मदर हूँ। एम लगा है तो हमें यहाँ पर आई ही लगाना होगा। I am your mother. अब ये से कहे तुम मेरे बेटे हो, तो यहाँ पर यू लगाएंगे, you are my son, तुम मेरे सन हो। ओके, अब ये कह रहे रानी कि मैं रानी हूँ, ये लड़की रानी है, I am रानी, और ये इसकी डोल है, this is my doll. Okay, अब आगे देखते हैं ये बॉय क्या कह रहा है। ये कह रहा है मैं रोहित हूँ, I am Rohit. और ये कह रहा है मेरी साइकिल है ये, this is my bicycle. तो ऐसे भी आपको अपनी चीज़ों के बारे में बताना है अपने पापा को, अपना नेम लेके बताना है। जैसे कि आपको बताना है I am Radhika, और फिर अपनी किसी भी चीज़ को बता दीजिए this is my bag. और भी आप बता सकते हैं अपना नेम लेके, कोई मान लीजिए बॉय है तो बॉय क्या बोलेगा, I am Prince, और क्या कहेगा कि ये मेरा टॉय है, this is my toy. Toy तो सबके पास होते हैं, तो ऐसे प्रैक्टिस करनी है। अब चलिए यहाँ पर देखिए, ये यहाँ पर बॉयज़ और गर्ल्स हैं। ये लीना है, राम, अली, सरगम और मणि। अब हम करते हैं। अब देखिए ये क्या कह रहा है, ये अपने बारे में पहले क्या बोलेगा, I am. अब ये बॉय है, देखिए कौन सा बॉय था, ये ये वाला था ना, ये वाला I am Ali, Ali है। और इसकी ऐसी ड्रेस कौन सी गर्ल की, इसकी है, इसका नाम क्या है, सरगम, और you are सरगम। ऐसे करके आपको लिखना है। अब ये दोनों बॉय हैं, ये पहले अपने बारे में बताएगा, तो चलिए देखते हैं। पहले पिंक, अ, श-, अ, किसकी है टी शर्ट, मनी की है, तो ये क्या बोलेगा, I am Mani.
Okay, अब ये इसके बारे में क्या कहेगा? You are, ये कौन है जिसकी ब्लू टी शर्ट है? ये राम की। तो ये क्या बोलेगा इसको? You are Ram. अब देखते हैं ये क्या कह रही है। I am, ये येलो कलर का किसका है? येलो, येलो देखते हैं जरा, ये लीना। तो ये क्या बोलेगी? I am Leena. और ये जिसने ऐसे ग्रीन कलर की जैकेट पहनी है, ये बॉय कौन था? ये था अली। तो इसके बारे में क्या बोलेगी? You are Ali. तो आप भी अपने जितने भी आपके घर के मेंबर्स हैं सबके बारे में इस तरीके से बोलिए, प्रैक्टिस करिए, फिर आपको आई, यू और योर को यूज़ करने में, माई को यूज़ करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मुझे पक्का विश्वास है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो लाइक तो बनता है ना, तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर देना। और अगर आप चैनल पे नए हो तो क्या करना है, सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching the video. Have a wonderful day. Bye bye.